Hello friends, welcome to our channel. Friends, ये वीडियो deled 2019 बैच प्रशिक्षुओं से रिलेटेड और ये डेडिकेटेड वीडियो आपके प्रमोट से रिलेटेड होने वाला है। सबसे पहले फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिएगा और अभी आप जिस भी ग्रुप में हैं, वो चाहे टेलीग्राम ग्रुप हो या फिर आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो या फिर आपके कॉलेज ग्रुप या फिर आपके जो भी दोस्त फ्रेंड्स हैं, उनको ज़रूर शेयर करिएगा और यूनिटी के लिए आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि एक और पीएनपी की तरफ से आपके परीक्षा फॉर्म भरवाए जा रहे हैं, तो दूसरी तरफ संस्थानों की तरफ से पीएनपी को नोटिस भेजे जा रहे हैं। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो में जानेंगे और साथ ही लगभग दो तीन नोटिस के बारे में बात की जाएगी और आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। सबसे पहले फ्रेंड्स, पीएनपी ने आपका जो डेट डिक्लेयर्ड किया है, एग्जाम डेट, आप सभी को पता ही है कि 9 तारीख से लेकर 18 फरवरी तक आपकी परीक्षाएं जो है कराई जाने की बात पीएनपी आदेशानुसार। लेकिन यहाँ संस्थानों की तरफ से आपने पहले देखा एक नोटिस, अब देखिए यहाँ प्रेषक शाहजहाँपुर संस्थान की तरफ से ये दिया गया है पीएनपी यानी कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी को। अगर हम यहाँ सब्जेक्ट की बात करें तो deled 2019 बैच द्वितीय सेमेस्टर में उत्तीर्ण बैक प्रशिक्षुओं को तृतीय सेमेस्टर में प्रमोट कर चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा आयोजित करने के संबंध में ये नोटिस पीएनपी द्वारा पीएनपी को भेजा गया है। और साथ ही जिनका डबल बैक लगा है उनके बारे में भी बात की जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पहले हापुड़ से आया था, अब शाहजहाँपुर कौन-कौन से डायट से भेजा गया है सब कुछ आप सभी को बताया जाएगा। और हमने कहा भी था परीक्षा फॉर्म बाद में फिलअप करिएगा, पहले आप अपने संस्थान से जो भी प्रशिक्षु है एक यूनिटी बनाइए, वो चाहे संस्थान प्राइवेट, प्राइवेट हो या फिर डायट, सभी प्रशिक्षु अपने संस्थान पहुँचे कि इस बात को रखें ताकि आपके भी संस्थान से पीएनपी तक नोटिस ये पहुँचे। और देखिए इसमें डायरेक्टली बोला गया है कि उपयुक्त विषय के संदर्भ में अवगत कराना है कि deled 2019 बैच संयुक्त मोर्चा संघ उत्तर प्रदेश अधो हस्ताक्षरी कार्यालय में ज्ञापन प्रस्तुत करते हुए उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनावों के मद्देनजर deled 2019 बैच द्वितीय सेमेस्टर सफल बैक प्रशिक्षुगणों की तृतीय सेमेस्टर परीक्षा न आयोजित हो सकने की दशा में तृतीय सेमेस्टर प्रमोट कर चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षाएं आयोजित कराने का अनुरोध किया गया है। अतः उक्त के संबंध में ज्ञापन के प्रति संलग्न करते हुए अनुरोध के साथ प्रेषित है कि कृपया उक्त के संबंध में नियमानुसार अग्रतर कार्रवाई करने की कृपा करें। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं शाहजहाँपुर डायट से ये भेजा गया है पीएनपी को, यानी कि उपाध्याय सॉरी एबीसी चाचा जी को, ठीक है। उपाध्याय जी तो प्राथमिक बैक प्रशिक्षुओं का रख ही रहे थे, लेकिन जो सही होता है उसको हटा दिया जाता है, आप सभी को पता ही है।
तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ अनुरोध जो है किया जा रहा है कि जो भी प्रशिक्षु हैं, जो उत्तीर्ण हैं बैक प्रशिक्षु, उनको प्रमोट किया जाए। पहला तो इलेक्शन और इलेक्शन की तरफ से ये निर्वाचन आयोग द्वारा साफ-साफ कह दिया गया है कि आपकी परीक्षाएँ कंडक्ट नहीं होगी 9 तारीख से लेकर मार्च तक। अगर परीक्षाएँ इस बीच आपकी कंडक्ट नहीं की गई तो अप्रैल मई आप सोच सकते हैं सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर, फिर फोर्थ सेमेस्टर, तो ऐसी आपकी प्रक्रियाएँ हो जाएंगी, समझ रहे हैं ना। और फ्रेंड्स इसी के संबंध में एक और नोटिस आप देख सकते हैं, ये आपका इटवा, इटावा प्रशिक्षण संस्थान की तरफ से पीएनपी, अ, जो है संस्थान ये ज्ञापन छौ-, अ, सौंपा गया है, जो कि छात्र शक्ति डीएलएड 2019 संयुक्त मोर्चा संघ द्वारा, ठीक है। और ये संस्थान को प्रशिक्षुओं द्वारा ज्ञापन सौंपा गया और संस्थान जल्द ही पीएनपी को ये सारी बातें ट्रांसफ़र करेगा। अगर इसमें सब्जेक्ट की बात करें तो वही सारी बातें रखी गई हैं कि तृतीय सेमेस्टर प्रमोट कर चतुर्थ सेमेस्टर की पर-, अ, परीक्षाएं जो है आयोजित की जाएं। तो क्या फ्रेंड्स आप यहाँ अपने हक के लिए एक जो है बात अपने संस्थान के पास नहीं रख सकते? क्या आपके संस्थान वाले इतना सा भी आपके लिए नहीं कर सकते, एक नोटिस प्रेषित नहीं कर सकते पीएनपी के लिए? बिल्कुल फ्रेंड्स, आप सभी एक यूनिटी में अपने कॉलेज जाइए और अपनी बात रखिए। परीक्षा फॉर्म भरने जा रहे हैं तभी आप बात करिए उनसे, यूनिटी के साथ जाएंगे तभी होगा। अदरवाइज जब, अ, चुनाव आयोग द्वारा ये कह दिया गया है, निर्वाचन आयोग द्वारा, कि आपकी परीक्षाएं 9 फरवरी के बाद कंडक्ट नहीं की जाएगी, तो फिर आप खुद समझदार हैं, आप समझ सकते हैं। और ऐसे ही अगर आपकी प्रक्रिया रही तो 2019 बैच बैक प्रशिक्षु कहीं ना कहीं जो भर्ती में आप कह सकते हैं शामिल होने की उम्मीद जो, और छोड़िए भर्ती छोड़िए, आपका जो मानसिक तनाव है और भी बढ़ जाएगा आप सभी का। जब इस साल भी कहीं ना कहीं डर लगेगा कि पता नहीं हमारा सेमेस्टर कंप्लीट होगा कि नहीं। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं दी गई है और इसमें कुछ पॉइंट पॉइंट करके मेंशन भी किया गया है कि प्रार्थी डीएलएड 2019 में द्वितीय सेमेस्टर बैक प्रशिक्षु जो भी शामिल हुए हैं, तो तृतीय सेमेस्टर प्रमोट किए जाने, जाने के संबंध में पूर्व पीएनपी सचिव जी द्वारा एससीईआरटी लखनऊ द्वारा हमें प्रमोट का आश्वासन दिया गया था। जी हाँ फ्रेंड्स, उपाध्याय जी द्वारा जो है आप सभी को कहा गया था, क्योंकि उन्होंने कहा था कि हमारी जो प्राथमिकता है 2019 बैच है, ताकि सभी प्रशिक्षु जो है नई भर्ती में शामिल हो सके। इसीलिए उन्होंने बैक प्रशिक्षुओं की कॉपी पहले चेकिंग करवाई, पहले रिजल्ट दिया, ताकि जो भी बैक प्रशिक्षु हैं उनकी आगे का सेमेस्टर कंप्लीट हो सके और उनको प्रमोट किया जाएगा। लेकिन जब निलंबित हो गए, नए सचिव जी आए, तो इस बात को इन्होंने बिल्कुल इग्नोर कर दिया और जो कुर्सी है पीएनपी की उनकी भी उन्होंने आप कह सकते हैं ना बात रखा ना लाज रखा। उनका कहना था कि हमें इससे मतलब नहीं है कौन आया कौन गया, हम जो बोल रहे हैं वही होगा। बाकी ये C R T P N P शिक्षा मंत्री क्या कह रहे हैं, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपने मुद्दे पर ठहरे हुए हैं। उसके बाद से कहा गया है कि इस आश्वासन के पश्चात पीएनपी प्रयागराज तेरह सात दो हज़ार इक्कीस के आदेशानुसार प्रदेश में लगभग समस्त जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान और निजी विद्यालयों में डीएलएड 2019 बैच आंशिक बैक पास प्रशिक्षुओं की इंटर्नशिप की भी जो भी प्रक्रियाएं हैं वो कंप्लीट कराई गई है। पीएनपी के सामने ये भी बात रखी गई थी, प्रमोट हमें जो है होना था तभी हमारा जो है फोर्थ सेमेस्टर, क्योंकि आप सभी को भी पता है आपका बैक लगा था फिर भी आपका फोर्थ सेमेस्टर की इंटर्नशिप हुई थी। अब किस नियमावली के तहत हुई थी ये भी पीएनपी जवाब देने से पीछे हट रही है। उन्होंने एक ही रट्टा लगा रखा है कि हम प्रमोट नहीं करेंगे। तो यहाँ पूरी बातें मेंशन की गई है फ्रेंड्स, बस एक ही कि जो भी बैक प्रशिक्षु हैं थर्ड सेमेस्टर उनको प्रमोट किया जाए और इसीलिए पूरी प्रक्रिया की जा रही है। तो अभी बस आप सभी को ये करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ठीक है, और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं इस बात को पहुंचानी है। साथ ही उन प्रशिक्षुओं के लिए भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिन भी प्रशिक्षुओं का तीन बार बैक लग चुका है और जो भी बैक प्रशिक्षु हैं फ्रेंड्स, आप सभी को एक और मौका दिया जाएगा। देख सकते हैं परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से ये नोटिस जारी की गई है समस्त उप शिक्षा निदेशक प्राचार्य और जिला प्रशिक्षण संस्थान के लिए। और इसमें सब्जेक्ट की बात की जाए तो सब्जेक्ट दिया गया है डीएलएड प्रथम एवं द्वितीय वर्ष के विभिन्न सेमेस्टर परीक्षाओं में अनुत्तीर्ण प्रशिक्षुओं द्वारा अतिरिक्त अवसर प्रदान किए जाने हेतु प्रेषित प्रत्यावेदन के संबंध में कुछ दिशा निर्देश दिया गया है। तो जिन भी प्रशिक्षुओं का तीन बार बैक लग चुका है, आप अपने संस्थान जाइए और प्रत्यावेदन जमा कर दीजिए, पीएनपी का ये कहना है। और इसको लेकर जब एससीईआरटी में प्रशिक्षु प्रत्यावेदन देने पहुंचे थे कुछ दिन पहले, तो इसका ये इफेक्ट है। तो फ्रेंड्स आपको एक और मौका दिया जाएगा, जो भी प्रथम, द्वितीय और तृतीय सेमेस्टर के प्रशिक्षु हैं, आपका अगर तीन बार बैक लग चुका है तो आपको एक और मौका दिया जाएगा और ये पीएनपी की तरफ से नोटिस जारी की गई है। तो I hope कि फ्रेंड्स अब इसको लेकर कोई डाउट नहीं होगा। और जिनका यहाँ फ्रेंड्स डबल बैक लगा है तो सबसे पहले तो जिस भी सब्जेक्ट में सेकेंड सेमेस्टर में आपका बैक लगा है आप उसकी तैयारी करिए, ठीक है। और साथ ही फ्रेंड जैसे ही आपका यहाँ थर्ड सेमेस्टर प्रमोट होता है तो आप डायरेक्टली आप भी जैसे ही थर्ड सेकेंड सेमेस्टर एग्जाम उत्तीर्ण करेंगे तो आपको डायरेक्टली थर्ड सेमेस्टर प्रमोट का लाभ मिलेगा। तो अभी आप सभी बिल्कुल यूनिटी के साथ एक साथ रहें ताकि पीएनपी को इस पर सोचना पड़ जाए कि जो वो कर रहे हैं वो सही है या फिर गलत।
बाकी फ्रेंड्स, आप अपने विचार रख सकते हैं नीचे कमेंट्स बॉक्स में, और इस वीडियो को आपके ऊपर डिपेंड है कि कितना शेयर करते हैं, कितना लोगों के पास पहुंचाते हैं और आप अपने संस्थान पहुंचते हैं कि नहीं पहुंचते हैं, क्योंकि जो प्रशिक्षु मेहनत कर रहे हैं फ्रेंड्स आप उनका साथ दीजिए। बाकी आप अपनी तैयारी भी करते रहें, ठीक है। और फ्रेंड्स आगे कोई भी अपडेट आता है तो आप सभी को इस चैनल पे ज़रूर दी जाएगी, तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मिलते हैं फ्रेंड्स जल्दी नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, जैसे ही कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन आती है आप सभी के लिए। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.